नमस्कार बहुत स्वागत है आपका हमारे आसपास एसे बहुत सारे पौधे हैं जो हमारे भागे को बदल सकते हैं बस उसका सही तरीके से इस्तिमाल करना चाहिए तो आज हम जिस पौधे की बात करेंगे उसका नाम है अतीपला यह आपके घर के आसपास यह रोड साइट कही भी आपने देखा होगा इस तरह का पौधा इसमें एक सुनहरे के रंग का पुस पाता है और इसका जो भल होता है ना उसका बस यह समय लेक्ट आकार ही आपको कहीं भी बरबसी अकरसित कर लेगा तो इस पौधे का नाम अतीबला है जैसे की नाम से आप जानते हैं अतीबला क है कई बार आप तंत्र क्रिया हैं नकात्मक उड़ जाएं या फिर कुछ सारे रिक परेसानियों के कारण बहुत परेसान रहते हैं तो ऐसे में इस पौधे कर चमतकारिक लाब आपको हर मुस्किल से बाहर निकाल देगा क्योंकि आयुर्वेद में इस जरी बूटी का बहु पुरा ज्यान हो जाए तो कई तरह की विमारियों से आप मुक्त हो सकते हैं और साथ ही यह औसधी पौधा होने के साथ तंत्र मंत्र नकात्मक उड़ जाओं को समाप्त करने वाला धन को आकर्षित करने वाला पौधा है इस पौधा के बहुत सारे गुन हैं माना जाता है कि इस पौधे के जड़ का प्रियोग आपके बहुत सारी सारीरिक मुस्किलों को समाप्त कर देता है तो इस पौधे के बारे में हमारे तंत्र सास्त में बहुत सारे प्रियोग बताया गया है आईरुवेद में भी बहुत सारे इसके प्रियोग है तो चलिए आ सिद्ध और युनानी चिकित्सा पद्धती के अनुसार आज हम आपको कुछ महाँ प्रियोग बताएंगे कुछ ऐसी बाते बताएंगे जो सुनकर आपको लगेगा कि हाँ यह ग्यान हमको पहले ही प्राप्त होना आता है तो अब से इस पौधे को आपको फेगना नहीं है बल लेकिन जब भी कोई भी आप प्रियोग करते हैं खास कर तंत्र मंत्र तो आप सनीवार अभिवार यह मंगलवार का दिन चुनिए और एक दिन पहले निमंत्रन देना चाहिए निमंत्रन देने उससे क्या होता है ना पौधे के गुन बढ़ जाते हैं पौधे भी आपको कर लेंगे तो इस पौधे का पत्ता जड़ और इसका फल हर किसी में गुन है तो आप निमंत्रन कैसे देंगे देखिए वैसे तो अगर आपके पास समय नहीं आते जाते कहीं दीख जाए तो आपके पास पानी का बोटल रहता है थोड़ा सा पानी जड़ में दाल दीजिए तो एक सिक्का होँपर एक रुपे का सिक्का जो भी आपके पास है वह पर रख दीजिए जड़ के पास और बोलिएगा पढ़नाम करके आपकी जो समस्या है धन की मुस्किले हैं स्वास्त की मुस्किले हैं तो आप बोलिए कि आप कल लेने आएंगे और आज आप उनको निमंतरन देने आये हैं फिर अपनी परेसानी बताईए अपना नाम बताईए अपना जगा का नाम बताईए कि आप कहां से आये हैं आपका नाम क्या है अपना परिचे दीजिए और कहिए कि हमें ये समस्या है संतान नहीं हो रहा धन की प्राप्ति तो यह बोलिए उनको जो भी आपकी मुश्किले है और बोलिए हम आपको कल लेने आएंगे अगर मान लेते हैं आपको उस दिन समय नहीं है सनीवार की ही दिन आपको रविवार मंगल भर के दिन दिग गया तब तब आप उसी दिन भी ला सकते हैं परणाम करके बोलिए कि चल ऊपर में जाता है थुरा सä जडर तोड़ कर ले आना है तो सबसे पहले हम आपको पत्ते का प्रीयोग बता देते हैं देखिए इसकी जड़ दोनों का ही प्रीयोग होता है तो पहला प्रीयोग यह है कि तीन पत्ते तोड़ कर ले आई है अगर धन की मुश्किल है आपके जीवन में तो अब इन पत्तों को अपने धनस्थान पे रख दे किसी भारी वस्तू से दवा कर और काम ना करे कि धन इस्तिर हो जाए एक महिने के बाद आप इसको कहीं भी रख सकते हैं आप अगर घर में ध रखते हैं यह कुछ पैसे रखते हैं वहां पर भी रख सकते हैं और किसी भारी वस्तू से दबा दीजिएगा इस पत्ते को एक मैने के बाद उसे उठा कर मिट्टी में दबा दे एक मैने में आपको असर आजाएगा आप देखिएगा धन का खर्चा कम हो गया है और जो बे जड़ लाने के बाद बस आपको निमंतरन मैसे देना है के देखिए हमने आपको पहले भी आकरे के पौदेे के पारे में बताया था कि जड़ से कैसे संतान प्राप्ति होती है उसी बर अतीबला के जो फाइदे हैं वह बहुत है अब इसको जड़ को अच्छे से साफ कर ले फिर फुजा अस्थान पर रखें जैसे आप भगावर की पुजा करते हैं जड़की भी पुजा करें और तीन दीन के बाथ इस जड़को कूटकर जो महिला प्रीग्मिंट होना चाहती है वो थोड़ा थोड़ा करके प्रियोग कर सकती है जैसी की रोटी वेगरे के साथ भी खा सकती है । या ऐसे भी थोड़ा सा सहथ के साथ चाट सकती है थोड़ा थोड़ जादा नहीं एक चुटकी से भी कम बस नीम करना है क्योंकि इसके फॉल बहुत है अब देखिए इसका स्वास्थ की समस्या में भी इसका प्रियोग होता है तो उसके पहले एक और बात अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजेगा और वीडियो पसंद है तब लाइक कीजेगा कमेंड कीजेगा तो हमने कहा जैसे कि स्वास्त के लिए भी बहुत गुंकरी है अतिवला के प आप कई बार क्या होता है न पेट में दर्द होता है ऐसे में अतिवला के साथ आप सोठ मिलाकर दूद के साथ पीए तो पेट दर्द में भी आराम मिलता है हलांकि कोई भी आयरुवेदिक प्रियोग किसी बैद के ही सलाह से करना चाहिए इस बात का धियान रखिएगा लेक अगर कमजोरी ज्यादा है सलीर में खाया पियान नहीं लग रहा तो अतिवला की वीजों को पका कर खाने से सलीर में ताकत बढ़ जाती है साथी साथ अतिवला का जो प्रियोग है वह यूरीन की मुस्किलों को भी समाप्त करता है काढ़ा बना कर सके पीने से और अगर बार बार पिसाब आने की समस्या है तो जड की छाल को पॉडर यदि चीनी के साथ लें बार बार पिसाब आने की समस्या समाप्त हो जाती है कई बार मसूरे में थोरा सा दिक्कत आती है सूजन आती है मसूरों में तब आप पत्तों का काढ़ा बना कर तीन चार दिन कुल्ला करें तो मसूरों की जो समस्य है वो भी समाप्त हो जाती है अतीवला ज्यादा तर गुर्दे की परेसानियों को समाप्त करता है गठिया जो जुएंट पेन होता है उसको समाप्त करता है और साथ ही दस्त में भी लाप करता है यहां तक की मिर्गी के दोरे में भी लाप देता है एंटी ऑक्सिडेंट एंटी जो जीवानु रोधी कुन होते हैं इस पौधे में होते हैं और मधू मेह यानि की जो डायविटीज की समस्या है महिलाओं के जो प्रजणन प्रनाली के लिए भी अतिवला का जैसे आपको बता है लाब होता है और यहां तैकि रोग प्रती रोध चमता भी बढ़ाता है संक्रबन से भी आपको बचाता है यह अतिवला का पौधा देखिए इसका पेस्ट बनाने के लिए पत्ती बीच को पानी में से कुझला जाता है और फिर रस को पूरी तरह से इसका अगर आप पत्तों के पौडर और ग्यों के आटक मिस्रन का भी कर खा सकते हैं काड़े के रूप में खा सकते हैं बीच का पौडर को पानी के साथ भी ले सकते हैं पौधे को जड़ों का पौडर का इस्तमाल किया जाता है तो इसके बहुत सारे गुन हैं हम फिर मिलेंगे बहुत सारी बाते करेंगे फिलाल भी दा लेते हैं अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूली कियेगा धन्रिवाद हम फिर मिलेंगे